Hello friends, welcome to my channel Deep_Classes, जिसमें हमारा आज का टॉपिक है अपभ्रंश के स्वरूप और विकास का विस्तृत विवेचन कीजिए। आज के वीडियो में हम इस क्वेश्चन के आंसर को जानेंगे, लेकिन उससे पहले आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। साथ ही एमएचडी से रिलेटेड अदर वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल की playlist में जाकर उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। हिंदी साहित्य समीक्षकों ने अपभ्रंश भाषा का समय सन 500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी तक का माना है। अपभ्रंश का अर्थ है भ्रष्ट, विकृत अथवा अशुद्ध। इस नाम का प्रयोग पहले उस शब्द के लिए होता था जो भाषा के सामान्य मानदंड से गिरा होता था। आरंभ में संस्कृत के विकृत शब्द के रूप के लिए भरथरी, पतंजलि आदि व्याकरणाचार्यों ने अपभ्रंश का प्रयोग किया है। इस प्रकार भाषा विशेष के अर्थ में अपभ्रंश शब्द का प्रयोग सन छठी शताब्दी के आसपास दिखाई देता है। इस तरह इस भाषा में साहित्य आठवीं शताब्दी से लेकर चौदहवीं शताब्दी के बीच सृजित हुआ। यह सर्वमान्य तथ्य है कि प्रत्येक युग काल की एक साहित्यिक भाषा होती है और उसके समानांतर विभिन्न प्रकार की जनभाषाएं बोली के रूप में प्रचलित होती रहती है। जिस प्रकार वेदों की भाषा छंदस ने उस समय की देशी भाषा से शक्ति प्राप्त करके संस्कृत का रूप ले लिया, उसी प्रकार पाली, प्राकृत और अपभ्रंश का रूप ले लिया। जिस प्रकार छंदस ने संस्कृत तक का समय 1500 ईस्वी से पूर्व 500 ईस्वी से पूर्व तक का स्वीकार किया और इन्हें प्राचीन आर्य भाषा का नाम दिया गया, उसी प्रकार पाली, प्राकृत और अपभ्रंश आर्य भाषाओं का समय 500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी पूर्व तक का स्वीकार किया गया।
इन मध्यकालीन आर्य भाषाओं की तरह आधुनिक भारतीय आर्य भाषाएँ सिंधी, गुजराती, अवधी, ब्रज, पंजाबी आदि 1000 ईस्वी से अब तक स्वीकार की गई है। hindi sahitya Ka itihas। संपादक डॉक्टर नागेंद्र के अनुसार आदिकाल में hindi sahitya के समानांतर संस्कृत और अपभ्रंश साहित्य की भी रचना हो रही थी। इसमें संस्कृत साहित्य का तो सामान्य रूप से जनता तथा हिंदी कवियों पर उतना प्रत्यक्ष प्रभाव नहीं पड़ रहा था, किंतु अपभ्रंश साहित्य भाषा की निकटता के कारण hindi sahitya के लिए निरंतर साथ चलने वाली पृष्ठभूमि का काम कर रहा था। आज के उपलब्ध अपभ्रंश साहित्य को देखकर कहा जा सकता है कि इसके स्वरूप में अनेक रूपता है। यह भी कि इसका बड़ा भाग जैन कवियों द्वारा रचित है, जो धार्मिक साहित्य के रूप में दिखाई पड़ता है। इस साहित्य की एक बड़ी विशेषता यह है कि इसमें पौराणिक कथा प्रबंध, रहस्य और नीति परक कृतियां हैं। जैन अपभ्रंश साहित्य के समान ही बौद्ध अपभ्रंश साहित्य भी है। यह भी धार्मिक दृष्टिकोण से ही लिखा गया। इन जैन बौद्ध साहित्य के अतिरिक्त अपभ्रंश साहित्य की एक अन्य काव्य धारा लौकिक साहित्य भी है। इसमें श्रृंगार प्रधान प्रबंध एवं मुक्तक दोनों ही प्रकार की रचनाएं हैं। इन विशेषताओं के आधार पर अपभ्रंश साहित्य को निम्नलिखित धाराओं में बांटा गया है। पहला है पुराण साहित्य, दूसरा चरित्र काव्य, तीसरा कथा काव्य, चौथा जैन कवियों का नीतिपरक साहित्य, पांचवा बौद्ध सिद्ध काव्य और छठा आदिकालीन रचनाएं। संस्कृत के आचार्यों सहित अपभ्रंश के कवियों पुष्पदंत, स्वयंभू आदि ने अपभ्रंश को देश भाषा कहा है।
अपभ्रंश किस प्रकार देशी भाषा कही गई, इस संबंध में यह कहा जा सकता है कि वैदिक काल में छंद साहित्य भाषा थी। उस समय संस्कृत लोक भाषा थी। कालांतर में छंद ने लोक भाषा से शक्ति प्राप्त कर ली और संस्कृत के रूप में नई साहित्यिक भाषा सामने आई। जब संस्कृत साहित्य भाषा के रूप में प्रतिष्ठित थी, तब प्राकृतिक लोक भाषा के रूप में थी। अब कालांतर में संस्कृत पंडितों की भाषा रह गई, इससे जनता से उसका संपर्क नहीं रहा। तब प्राकृत कुछ समय बाद साहित्यिक भाषा के रूप में प्रतिष्ठित हो गई। फिर प्राकृतिक भाषा के रूढ़ और बद्ध होने पर अपभ्रंश भाषा साहित्यिक भाषा के रूप में प्रचलित हो गई। कुछ समय बाद जब अपभ्रंश का युग नहीं रहा, तब आधुनिक भारतीय भाषाओं में साहित्य रचना होने लगी। इस प्रकार साहित्यिक प्राकृत का देश भाषाओं के साथ संपर्क हुआ और इस प्रकार भारतीय आर्य भाषा की अपभ्रंश अवस्था की शुरुआत हुई। इस विषय में आचार्य रामचंद्र शुक्ल का मंतव्य है कि जब से प्राकृतिक बोलचाल की भाषा न रह गई, तभी से अपभ्रंश साहित्य का आविर्भाव समझा चाहिए। प्राकृत से बिगड़कर जो रूप बोलचाल की भाषा ने ग्रहण किया, वह भी आगे चलकर कुछ पुराना पड़ गया और रचना काव्य के लिए रूढ़ हो गया। अपभ्रंश नाम उसी समय से चला जब तक भाषा बोलचाल की थी, तब तक वह भाषा या देश भाषा कहलाती रही। जब वह भी साहित्य की भाषा हो गई, तब उसके लिए अपभ्रंश शब्द का व्यवहार होने लगा। तो इसी के साथ हमारा आज का वीडियो यही खत्म होता है, जिसमें हमने जाना अपभ्रंश के स्वरूप और विकास के बारे में। अगर हमारा आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.